नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी आसान और सरल तरीके से पेपर कटिंग। तो देखिए, सबसे पहले जो नए लोग हैं वो पहले पेपर पे कटिंग करें, उसके बाद कपड़े पे कटिंग करें। तो देखिए, सबसे पहले आपको ब्लाउज का नाप लेना है और पेपर पे कटिंग करनी है। तो देखिए, जैसे हमारा ये ब्लाउज है तो अभी हम ये कपड़े को अलग रखेंगे। ये जैसे हमारा ब्लाउज है तो यहाँ से जो शोल्डर है यहाँ से लेके यहाँ तक हमें इसकी लंबाई का नाप लेना है। तो देखिए, यहाँ पे इसकी जो लंबाई है वो चौदह इंच है, तो हमें लंबाई लेनी है पंद्रह इंच। अब देखिए, यहाँ से चेस्ट का नाप लेंगे। इसकी जो चेस्ट है तो ये बाईस इंच है, तो यानी कि चौवालीस इंच हो गई। पीछे का बाईस है और आगे का भी बाईस, तो चौवालीस इंच की चेस्ट हो गई, चालीस और चार चौवालीस। तो ये दो नाप जरूरी है। अब देखिए, हम पेपर ले लेंगे। तो मैंने प्लेन पेपर इसलिए लिया है कि आपको अच्छे से दिखाई दे। आप अखबार ले लें। देखिए, इस तरीके से हमने पेपर रख लिया। अब देखिए, हमें जैसे हमारे पीछे की लंबाई चौदह इंच थी तो हम यहाँ पे पंद्रह इंच लेंगे। ये पंद्रह इंच हमने लंबाई ले ली। अब इसके बाद हम शोल्डर लेंगे। तो देखिए, शोल्डर जैसे चेस्ट है हैवी, तो हमें इसके शोल्डर लेने पड़ेंगे छः इंच। तो ये हमारे छः इंच हो गए शोल्डर। आरूमल भी हमें छः इंच लेने हैं। अभी हम यहाँ पे ये चौखुटा निशान बना लेंगे। इसके बाद हम यहाँ पे चेस्ट का निशान लगाएंगे। तो देखिए, जैसे पीछे का पल्लर था हमारा बाईस इंच था इस तरीके से, तो हम देखिए इसको बाईस इंच को ऐसे करेंगे, ऐसे डबल। तो यहाँ पे कितना आ गया, ग्यारह इंच। ग्यारह इंच पे एक निशान हो गया। और उसके बाद हमें गुंजाइश लेनी है, तो हमें गुंजाइश ज्यादा लेनी है, डेढ़ इंच लेंगे गुंजाइश इसमें, क्योंकि गुंजाइश हमेशा ज्यादा ही लेके चलना चाहिए। अब यहाँ पे लेंगे हम आधा इंच और इसको ऐसे गोलाई में। अब इसके बाद देखिए, गले की चौड़ाई हमें दो इंच लेनी है और गले की पीछे की जो लंबाई है आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। इसकी आठ इंच लंबाई रख सकते हैं, नौ इंच रख सकते हैं, दस इंच रख सकते हैं। अगर आप ज्यादा डीप बनाएंगे तो यहाँ पे आपको आधा इंच कम करना पड़ेगा, साढ़े पाँच इंच के शोल्डर लेने पड़ेंगे। तो हम यहाँ पे सात इंच रखेंगे गला, पीछे का गला सात इंच, इसमें ऐसे गोलाई। अब देखिए दस, जैसे हमारी बाईस इंच पीछे का पल्ला, तो यहाँ पे ग्यारह इंच आ रहा है। और इसके बाद हम जैसे कमर का निशान चालीस इंच की कमर है तो यहाँ पे पाँच इंच पे ऐसे निशान लगा लेंगे। ये पीछे की प्लेट हो गई। अब यहाँ पे हम कैंची का कट लगा देंगे। इसके बाद ऐसे करके गोलाई। अब इसके बाद देखिए इसको आगे की साइड रखेंगे। तो जैसे पेपर है तो हम इसको कैसे भी रख सकते हैं, लेकिन अच्छे से हमें इसे रखना है। तो इसी के बराबर हम कटिंग करेंगे, लेकिन हमें क्या करना है आगे और पीछे में।
अब देखिए यहाँ पे हमारा पीछे और आगे का पल्लर दोनों बराबर है, लेकिन थोड़ा सा आधा इंच मैंने यहाँ पे ज़्यादा लिया है, क्योंकि यहाँ पे हुक वाली पट्टी लगाएंगे, हुक वाली पट्टी और काज वाली पट्टी लगाएंगे, तो इसलिए मैंने आधा इंच यहाँ पे ज़्यादा ले लिया है आगे की साइड, और नीचे की साइड डेढ़ इंच ज़्यादा लिया है। तो नीचे की साइड हमें डेढ़ इंच या दो इंच ज़्यादा लेना है, क्योंकि इसमें तीरे की कटिंग होगी आगे वाले पल्लर में। पीछे वाले पल्लर से हमें आगे का पल्लर डेढ़ इंच या दो इंच ज़्यादा लेना है। जैसे कुछ लोग शिकायत करते हैं कि हमारा आगे का पल्लर छोटा हो जाता है, तो वो इसलिए छोटा हो जाता है कि आप आगे का पल्लर और पीछे का पल्लर दोनों बराबर ले लेते हैं, बराबर नहीं लेना है इसको। पीछे के पल्लर से हमें आगे का पल्लर डेढ़ इंच या दो इंच ज़्यादा लेना है। अब इसके बाद देखिए हमें यहाँ पे आधा आधा इंच आगे का जो पल्लर है इसकी कटिंग करनी है, आधा आधा इंच यहाँ पे, क्योंकि झोल ना आए। आगे की साइड झोल आती है ना यहाँ पे आरोमल में, वो चीज़ नहीं आनी चाहिए। अब ये हो गया। अब इसके बाद देखिए हमें यहाँ पे अपने तीरे का निशान लगाना, तो इसका तीरे का निशान लगेगा तेरह इंच पे। तेरह इंच पे हम यहाँ पे एक सीधा निशान लगा लेंगे इस तरीके से। अब इसके बाद देखिए हमें क्या करना है, यहाँ पे लेंगे हम एक इंच, पेपर थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा हो रहा है तो इसको थोड़ा सही करना है। यहाँ पे देखिए एक इंच लिया है, एक इंच लेने के बाद इसमें देखिए हमें ऐसे करके नीचे की साइड गोलाई में इस तरीके से लेके जाना है। ये हो गया नीचे का तीरा और ये ऊपर का तीरा हो गया। अब हमें इसमें टक्स का निशान लगाना है, तो देखिए यहाँ से शोल्डर से निशान लगाएंगे अपने टक्स का। तो देखिए यहाँ पे आएगा हमारा टक्स का निशान साढ़े नौ इंच पे, साढ़े नौ इंच पे नौ इंच और आधा। अब इसके बाद नीचे की जो प्लेट है वो मेन प्लेट है, बीच की हमारी सही से आनी चाहिए, यानी कि एक साइड ना हो जाए, यहाँ पे नहीं आ जाए, यहाँ पे नहीं आ जाए, तो इसे हमें बीच में डालनी है। तो हम क्या करेंगे, जो भी हमारा फिटिंग का कपड़ा है वो निकाल लेंगे। तो हमारा फिटिंग का कपड़ा है यहाँ पे ग्यारह इंच, आधा इंच हमने वैसे ज़्यादा लिया था, तो साढ़े ग्यारह इंच पे एक निशान लगा लेंगे। अब साढ़े ग्यारह इंच का हम इस तरीके से आधा करेंगे, इस तरीके से जो भी आएगा हम यहाँ पे एक निशान बनाएंगे नीचे की साइड इस तरीके से। तो ये हमारा नीचे की साइड ये निशान हो गया। अब इस तरीके से हमें ऐसे प्लेट डालनी है नीचे की साइड से। तो इसको डबल करके हमें एक इंच लेना है, क्योंकि हमारा पप अच्छा आना चाहिए। अब इसी के बराबर हम यहाँ पे एक निशान लगा लेंगे। अब इसके बाद हम यहाँ पे दो इंच दूर रखेंगे और यहाँ पे एक निशान, दो इंच दूर एक निशान यहाँ पे। अब ये चारों प्लेटें हो गई और ये हो गया हमारा नीचे का तीरा। अब हमें क्या करना है, जो भी हमारा कपड़ा है उसके ऊपर हमें रखना है, चाहे हमारा कपड़ा लंबाई में ज़्यादा है या चौड़ाई में ज़्यादा है। पेपर कटिंग करने से हमें यही फायदा है कि कपड़ा चाहे कैसा भी हो हम उस पर आसानी से रख के कटिंग कर लेंगे। तो अभी तो हम पहले अस्तर की कटिंग करेंगे। यहाँ पे रख लेंगे अपने पीछे का पल्लर। अब इसमें हमें कुछ लंबाई नहीं बढ़ानी, क्योंकि लंबाई जो बढ़ानी थी वो हमने पेपर में पहले ही बढ़ा ली है।
पीछे की साइड हमने जैसे पाँच इंच पे निशान लगाए प्लेट का, तो यहाँ पे भी कट लगा लेंगे। पीछे का हो गया तैयार। अब यहाँ से तीरा निकाल लेंगे और यहाँ से आगे का। अब देखिए जैसे ये प्लेट है ना, इसके ऊपर ऐसे रख देंगे अच्छे से, इस पे भी निशान बन जाए। यहाँ पे कैंची का कट लगा लेंगे, निशान तो लगे ही हैं। दूसरी साइड भी अच्छे से निशान लगा लेंगे, जैसे ये दिखाई दे रहे हैं ना। अब देखिए दोनों साइड हमारे ये निशान अच्छे से बन गए हैं। अब देखिए ये कपड़ा बचा हुआ है तो इसमें से हमें बाजू निकालनी है और इसमें से तीरा, जैसे ये तीरा है तो इसको भी ऐसे ही रखना है हमें। देखिए आगे का पल्लर हो गया हमारा और ये हो गया हमारा पीछे का। अब अस्तर की हमारी सही से कटिंग हो गई है। अब जो साड़ी का कपड़ा है इसको भी ऐसे ही रखना है हमें, डबल करके, कम ज्यादा छोटा बड़ा जैसा भी है। तो इसी तरीके से हमने पेपर रख के हमने अस्तर की कटिंग की है और अब अस्तर रख के हमें कपड़े के ऊपर कटिंग करनी है। और एक कपड़ा बचा हुआ है तो देखिए एक छोटा कपड़ा है तो इसमें से हमें बाजू निकालनी है। तो बाजू का वीडियो आप चैनल में देख लें, कितना भी छोटा कपड़ा है उसमें हमें चौड़ाई बढ़ा के कैसे बाजू बनानी है, तो आसान और सरल तरीके से मैंने बताया। बाजू की वीडियो मैंने बहुत बनाई है। ये वीडियो के नीचे हमारे चैनल का नाम आ रहा है Tailoring in Hindi चैनल, आप उस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद ऊपर लिख के आएगा वीडियो, फिर आप उस पर क्लिक कीजिए तो पूरा चैनल आ जाएगा। तो बाजू आप बड़ी आसानी से बना लेंगे, क्योंकि मैंने बहुत कोशिश की है आपको बताने की कि कितना भी छोटा कपड़ा है तो उसमें से हमें बाजू कैसे बनानी है। तो इस तरीके से आप पहले पेपर पर कटिंग कीजिए, फिर उसके बाद अस्तर पे, फिर जो साड़ी का कपड़ा उसके ऊपर। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज मेरी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कुछ पूछना या सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ नीचे कमेंट करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।